हेलो एंड welcome दोस्तों, Lakhaipurtv पर आपका बहुत बहुत स्वागत है। पिछले वीडियो में मैंने शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने के लिए Himalaya Speman के बारे में बताया था और आज मैं बताने जा रहा हूं चरक फार्मा की एडीज़ोया कैप्सूल के फायदे और इस्तेमाल के बारे में। एडीज़ोया कैप्सूल शीघ्र पतन को भी ठीक करता है, सेक्स पावर बढ़ाता है और शुक्राणुओं की संख्या, शुक्राणुओं की एक्टिविटी और उनके शेप और साइज में सुधार करता है। sperm count बढ़ाने और sperm को healthy बनाने के लिए यह बेजोड़ दवा है। पर उससे पहले मैं बताना चाहूँगा कि अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक कर इसे सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए स्वस्थ रहने और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले, दवाओं की जानकारी और मुफ्त सलाह देते हैं। चरक फार्मास्यूटिकल पेटेंट आयुर्वेदिक दवा बनाने वाली हमारे देश भारत की जानी मानी कंपनी है, जो बेहतरीन आयुर्वेदिक दवाएं बनाती है और उन्हीं बेहतरीन दवाओं में से एक है एडीज़ोया कैप्सूल। यह आयुर्वेद की जानी मानी शास्त्रीय औषधियों और जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनाई गई दवा है, जो पुरुषों की यौन क्षमता और प्रजनन क्षमता को सुधारती है। इसमें पूर्ण चंद्रोदय रस, मकर ध्वज, शिलाजीत, कौच बीज, गोखरू, असगंध, विधारा जैसे पावरफुल घटक हैं जो अपने रसायन, एंटीऑक्सीडेंट, बाजीकरण और पौष्टिक गुणों से पुरुषों की प्रजनन और यौन क्षमता को बढ़ाते हैं और स्वस्थ संतान की प्राप्ति में मदद करते हैं। चरक एडीज़ोया कैप्सूल जड़ी बूटी और मिनरल्स से बना पूरी तरह से आयुर्वेदिक कैप्सूल है। आइए अब जानते हैं कि इसमें कौन सी जड़ी बूटी और मिनरल्स को मिलाया गया है।
इसमें आठ तरह की पावरफुल दवाओं के अलावा चौदह तरह की जड़ी बूटियों का एक्सट्रैक्ट मिलाया गया है। सबसे पहले एक नज़र डालते हैं उन आठ दवाओं पर जो इसमें मिलाया गया है। पूर्ण चंद्रोदय रस, यह एक शास्त्रीय रसायन औषधि है जो कि पुरुषों के रोग के लिए सदियों से इस्तेमाल की जा रही है। यह कमजोरी दूर करने वाली, बल वीर्य बढ़ाने वाली, शुक्राणु दोष मिटाने वाली, शीघ्र पतन दूर करने और सेक्स की इच्छा को जगाने वाली बेहतरीन औषधि है। मुक्ता शुक्ति भस्म, यह मोतियों के सीप से बनी औषधि है जो कैल्शियम की कमी को दूर करने वाली, पाचन शक्ति सुधारने वाली और शरीर को पुष्टि देती है। स्वर्ण माक्षिक भस्म बेहतरीन शास्त्रीय आयुर्वेदिक दवा है जो नेचुरल टॉनिक की तरह काम करती है। अबरक भस्म, यह आयुर्वेद की बेहतरीन दवाओं में से एक है जो रसायन की तरह काम करता है। पौरुष को बढ़ाने वाला, अंदर से शक्ति देने वाला बाजीकरण रसायन है जो सेक्स क्षमता को बढ़ाता है। शिलाजीत, शिलाजीत एक बेहतरीन टॉनिक है जो शारीरिक और मानसिक शक्ति को बढ़ाता है और सेक्स पावर को इम्प्रूव करता है। इसके बारे में डिटेल जानकारी अपने चैनल पर एक वीडियो में दे चुका हूँ। मकर ध्वज, मकर ध्वज के गुण अपार हैं। यह शरीर के रोगों को दूर कर स्वस्थ करता है और पुरुष रोगों को दूर करने वाला, शीघ्र पतन दूर करने वाला, वीर्य विकार दूर करने वाला, इरेक्टाइल डिस्फंक्शन दूर करने वाला बेहतरीन रसायन है। आयुर्वेद में इसका बहुत अधिक महत्व है। इसके चमत्कारी गुणों के कारण पुरुषों के लिए यह बेजोड़ दवा है। रस सिंदूर, यह एक बेहतरीन रसायन औषधि है जो शरीर के हर विकार को दूर करती है।
इसके अलावा Addyzoa कैप्सूल में जो चौदह जड़ी बूटियों का एक्सट्रैक्ट मिलाया गया है, उनके नाम इस प्रकार हैं। गोखरू यूरिनरी सिस्टम पर काम करता है। अष्टवर्ग आठ जड़ी बूटियों का मिश्रण बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट और टॉनिक है। सफ़ेद मुसली सेक्स पावर बढ़ाने वाली जानी मानी दवा है। कौच बीज शीघ्र पतन दूर करने वाली और सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाने वाली दवा है। गिलोय बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट है। अश्वगंधा तनाव दूर करता है और सेक्सुअल स्टेमिना बढ़ाता है। विधारा कब्ज दूर करने वाला, पाचन शक्ति सुधारने वाला। आंवला विटामिन सी से भरपूर एंटीऑक्सीडेंट है। बलामूल बल बढ़ाने वाला और यौन शक्ति बढ़ाता है। शतावर बल वीर्य बढ़ाने वाली, सेक्स पावर इंप्रूव करने वाली जड़ी है। विदारी कंद बल वीर्य बढ़ाता है। वराही कंद पुरुष रोगों में लाभकारी। चोपचीनी वीर्य की गुणवत्ता सुधारने वाली, रक्त दोष दूर करने वाली औषधि है। मुंजातक बेहतरीन टॉनिक है, स्वास्थ्य सुधारता है। आठ तरह की रसायन औषधि और चौदह तरह की पावरफुल जड़ी बूटियों के मिश्रण से बनी यह दवा चरक एडीज़ोया कैप्सूल पुरुष रोगों की नंबर वन दवा है। अब जानते हैं चरक एडीज़ोया कैप्सूल के फायदे। यह एक हर्बल दवा है जिसमें सभी प्राकृतिक घटक मिलाए गए हैं, जिनका इस्तेमाल सदियों से आयुर्वेद में किया जा रहा है। चरक एडीज़ोया कैप्सूल पुरुष प्रजनन क्षमता को सुधारता है। शुक्राणुओं की संख्या यानी sperm count, गतिशीलता यानी मोर्टेलिटी, गुणवत्ता यानी क्वालिटी और मात्रा यानी क्वांटिटी को सही करने में मदद करता है। शुक्राणुओं की गतिशीलता की कमी को ठीक करता है और शुक्राणुओं की आकृति और बनावट को सुधारता है। पुरुष सेक्स हार्मोन टेस्टोस्टेरोन के लेवल को सही करता है। यह एक नेचुरल सेक्स पावर बूस्टर है, शीघ्र पतन को दूर करता है। लिंग में भरपूर तनाव लाता है और लिंग को मजबूत बनाता है। इरेक्शन की प्रॉब्लम को दूर करता है और टाइमिंग बढ़ाता है। वीर्य दोष दूर कर वीर्य को गाढ़ा बनाता है। एंटीऑक्सीडेंट है, शुक्राणुओं को नुकसान से बचाता है।
आइए अब जानते हैं चरक एडीज़ोया कैप्सूल के डोज के बारे में। जैसा कि आप सभी जानते ही हैं कि वीर्य की जांच से शुक्राणुओं की संख्या का पता चलता है। इसे एक एक कैप्सूल दिन में दो बार सुबह शाम लेना चाहिए। अगर शुक्राणुओं की संख्या 10 मिलियन प्रति मिलीलीटर से ज़्यादा है तो दो दो कैप्सूल दिन में दो बार सुबह शाम लेना चाहिए अगर शुक्राणुओं की संख्या 10 मिलियन पर मिलीलीटर से कम है तो। इसे मिश्री मिले हुए दूध के साथ लेना चाहिए। अगर सुबह खाली पेट लिया जाए तो अच्छा है। इसका इस्तेमाल लगातार 90 दिन या तीन महीना तक करना चाहिए। ये तो हो गया शुक्राणुओं की संख्या बढ़ाने का डोज। अगर आप इसे सेक्स पावर बढ़ाने और शीघ्र पतन दूर करने और सेक्सुअल स्टेमिना को इम्प्रूव करने के लिए इस्तेमाल करना चाहें तो भी इसे एक से दो कैप्सूल सुबह शाम दूध के साथ लें और फिर चमत्कार देखें। जिन लोगों का sperm count कम है और इसे बढ़ाने के लिए इसका इस्तेमाल कर रहे हों, उन्हें कुछ परहेज भी करना चाहिए, जैसे स्मोकिंग ना करें, शराब ना पिएं, जंक फूड ना खाएं, अधिक तेल वाले और फ्राइड फ्राइड फूड ना खाएं, तनाव दूर रखें और मौसमी फल और सब्जी का इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, ये थी चरक एडीज़ोया कैप्सूल के फ़ायदे और इस्तेमाल की जानकारी, जिसके सेवन से न सिर्फ sperm count बढ़ा सकते हैं बल्कि सेक्स पावर को भी इम्प्रूव कर यौन जीवन का आनंद ले सकते हैं। इसी तरह की दूसरी जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए नई अपडेट पाने के लिए और बीमारियों को दूर करने के आयुर्वेदिक फार्मूले और घरेलू नुस्खे जानने के लिए। आज की जानकारी अच्छी लगी तो लाइक और शेयर कीजिए ताकि दूसरे लोग भी इसका फ़ायदा ले सकें। आपका एक शेयर किसी को भी बीमारी से मुक्ति पाने में मदद कर सकता है। आज की इस जानकारी को आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक कर पढ़ सकते हैं। जो मैंने आज बताया है इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट के माध्यम से हमसे पूछिए। आपके सवाल, आपकी राय और सुझाव का स्वागत है। आप स्वस्थ रहें, यही हमारी कामना है। धन्यवाद।